makaut के CA3 के एग्जामिनेशंस काफ़ी क्लोज हैं, हमें किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है और अगर हम इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन को स्किप करना चाहें तो क्या हम इसे कर सकते हैं, और भी वाह बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं आपके माइंड्स में, तो वो सारे क्वेश्चंस का सवाल का उत्तर मैं आज आपके वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को एक लाइक की, चैनल सब्सक्राइब। सबसे पहले बात करें दोस्तों कि I am sorry कि हमने काफ़ी दिनों तक वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मैं ज़रा सा फीवर था। इसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, मैंने एक जिम ज्वाइन किया तो इस कारण से जो है बॉडी एक और पेन होने लगा था, तो अच्छा लग ही नहीं रहा था वीडियो बनाने में। सेकंड हम लोग बात कर लेते, चलिए ये सब बातें हटाकर CA3 की एग्जामिनेशन की हम बात करें तो CA3 examination आप लोग जो है कॉलेज में आपकी पर्टिकुलर डेट लॉन्च हो चुके हैं, वो तेरह तारीख से पंद्रह तारीख तक हो सकते हैं, किसी के कुछ और वेरिएबल डेट्स हो सकते हैं, किसी कॉलेजेस के फंक्शंस एंड बहुत सारी चीज़ें इस समय कोलाइड कर रही है, बट कोई बात नहीं, आप इस एग्जामिनेशन को ज़रूर देंगे। पर अगर आप इस एग्जामिनेशन को नहीं देना चाहते तो आप कैसे नहीं दे सकते, वो सारी चीज़ें आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करें दोस्तों कि आपने CA1 और CA2 में आपके जितने भी स्कोर्स आए थे उससे जो है आप लोग को एक अच्छा सा ग्रेस पॉइंट्स मिल चुका होगा काफ़ी ऊपर, बट अगर आपको नहीं मिला तो आप CA3 examination को जरूर देना चाहिए। इसके अलावा बात करें दोस्तों CA3 examination में आपके सारे ऑफलाइन पेपर्स होंगे और जितने भी आपने ऑफलाइन सब्जेक्ट्स ले रखे हैं उन सारी चीज़ों का आपको अच्छे से क्वेश्चंस के साथ आंसर देना पड़ेगा। क्वेश्चन पेपर्स क्या पहले टीचर्स बनाया करते थे, बट अब से क्वेश्चन पेपर्स जो है makaut की तरफ से लॉन्च होगी और हर पर्टिकुलर कॉलेज में एक ही पर्टिकुलर डेट में उसी पर्टिकुलर पेपर को दिया जाएगा। इस कारण से हम देख सकते हैं कि काफ़ी स्ट्रिक्टनेस बढ़ गई है। इसके अलावा दोस्तों आप लोग को एक चीज़ और की ध्यान रखनी कि पेपर्स जो है चेक तो आपके कॉलेज के तरीके से किया जाएगा, कॉलेज के टीचर्स भी चेक करेंगे, बट हाँ कॉलेज के टीचर्स चेक करने के बाद इन चीज़ों का पीडीएफ बनाकर वो जो है makaut यूनिवर्सिटी को भेजेंगे। तो ओवरऑल में अच्छे से चेकिंग करना उनका फ़र्ज़ बन जाता है। तो इस तरीके से आप ये मत सोचिए कि पहले जो हुआ करता था जब हम 2019 के बैच थे तो कुछ टीचर्स ग्रेस मार्किंग देकर आपको नंबर ऊपर दे दिया करते थे, बट अब वो चांसेस काफ़ी कम है। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखा होगा आपने CA2 में भी जो है आपको सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी दोनों सबमिट करने दिया कहा गया होगा। तो सॉफ्ट कॉपी का यहाँ पर दोस्तों काफ़ी बड़ा महत्व है क्योंकि सॉफ्ट कॉपी ही कॉलेज जो है टीचर्स भेजा करते हैं वहाँ पर जो मतलब आपके यूनिवर्सिटीज़ को, और यूनिवर्सिटी वहाँ पर चेक करती है कि टीचर्स ने काफ़ी अच्छे से चेक किया है या फिर ऐसे ही नंबर उन्होंने दे दिया। तो इस चीज़ का जो है वैलिड पॉइंट यहाँ पर क्रिएट होता है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अगर आप सी एग्जाम को CA3 नहीं देना चाहते तो आपके पास क्या क्या रूल्स हैं। तो यहाँ से दोस्तों आप CA3 नहीं भी दे सकते हो। जैसे कि लास्ट सेमेस्टर में मैंने CA3 का एग्जामिनेशन नहीं दिया था, इसका कोई भी ज़रा बड़ा कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होता क्योंकि सिंस दो सी एस को बेस्ट ली के आपका जो है फाइनल स्कोर दिया जाता है, तो ओवरऑल में आपको थ्री सी एस मिनिमम सिट करने पड़ते हैं तभी जो है आप वैलिड होते हैं फॉर द फाइनल एग्जामिनेशन। तो ओवरऑल में आपको थ्री सी एस में तो मिनिमम आपको प्रेजेंट रहना पड़ेगा, जिस कारणवश से आपको एग्जामिनेशन में नंबर मिलेंगे। तो CA4 में आपकी ऑनलाइन पेपर होगी। ऑनलाइन में मतलब ऑनलाइन में टेस्ट पोर्टल खुलेगा जो आपके कॉलेज में जाकर आपको इस एग्जामिनेशन को देना पड़ेगा। तो अगर आप अभी CA3 देते हैं तो आप CA4 skip कर सकते हैं, बट अगर आप CA3 skip करना चाहते हैं तो आपको एक वैलिड रीजन आपके कॉलेज के एचओडी को भेजना पड़ेगा। जैसे कि आप वहाँ पर भेज सकते हैं कि आप किसी इंटर्नशिप को कर रहे हैं या फिर आपकी कोई चीज़ बहुत ही सीरियस इशू है जिस कारणवश आप इस एग्जाम को नहीं दे पाएंगे, बट आपको ये भी बताना पड़ेगा कि आप CA4 को जो है दे सके। जैसे कि लास्ट सेमेस्टर में मैंने बताया था कि मेरा जो है एक इंटर्नशिप चल रहा है, मैंने अपने ऑफर लेटर और जो है काफ़ी अलग से डिटेल्स को शेयर किया था एचओडी के साथ, तो उन्होंने परमिशन दे दी थी मुझे। तो इस दौरान पे आप भी ऐसा कर सकते हैं। तो CA3 आप स्किप कर सकते हैं, जिससे जो है लिखने का झंझट आपको नहीं पड़ेगा। बट क्या आपको CA3 देना चाहिए? तो मेरे ख्याल से आपको CA3 देना चाहिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पर 15 से ज़्यादा स्कोर करते हैं तब आपको ग्रेस मार्क्स को लेकर 20 से ज़्यादा स्कोर मिल जाएगा, जो आप one of the best scores होते हैं फॉर द CA। मतलब आप 20 से ज़्यादा स्कोर तो कर ही पाओगे। पर यहाँ पर दोस्तों अगर आप लोग 5 6 स्कोर करते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10-15 ज़्यादा मिल सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको मिलने के चांसेस कम है। बट खोने का कुछ नहीं है दोस्तों, क्योंकि सिंस CA1 और CA2 में हमने बेहतरीन स्कोर आप लोगों ने कर रखा होगा ज़रूर, तो वहाँ पर से आपको जो है ग्रेस पॉइंट्स अच्छे से मिल जाएंगे। और आपने देखा होगा कि लास्ट सेमेस्टर में पास करना काफ़ी मुश्किल हो गया था कुछ कुछ ब्रांचेज में, बट यहाँ पर मैंने ये भी देखा कि CA जो क्या बोलते हैं कंप्यूटर साइंस से हैं या फिर IT branch से हैं या फिर कुछ अलग अलग ब्रांचेस से हैं जो कोर डिपार्टमेंट्स नहीं है, उनमें काफ़ी ज़्यादा ग्रेस पॉइंट्स मिले हैं और उनको जो है 9 CGPA, 8.5 CGPA plus मिला है। तो ओवरऑल में जलने की तो बात है दोस्तों, जलन तो होता ही है, बट आप वहाँ पर से जो है कुछ आपको पॉइंट्स अच्छे मिल जाएंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो और इन्फॉर्मेटिव लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब। मैंने मिनिमम मार्क्स स्कोर और सब कुछ आप लोगों को बता दिया है। और आपके कोई भी कमेंट्स हो जिनका उत्तर मैं देख सकूँ तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बता सकते हैं। तो तक के लिए कहते हैं आपको अलविदा, बाय दोस्तों।